तो गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BHDS 183 अनुवाद सिद्धांत और प्रविधि में चैप्टर नंबर फर्स्ट देखेंगे। और चैप्टर नंबर हमारा फर्स्ट क्या है, अनुवाद स्वरूप और आयाम। और इसमें क्या क्या देखेंगे जो इम्पोर्टेंट रहेगा, अनुवाद का अर्थ और परिभाषा। यहाँ पर हम देखेंगे अनुवाद का अर्थ और परिभाषा 1.2। दूसरा जो हमारा रहेगा 1.3 रहेगा, अनुवाद का स्वरूप कैसा है, उसका व्यापक संदर्भ देखेंगे और उसका सीमित संदर्भ। उसके बाद रहेगा अनुवाद का महत्व क्या है। और नेक्स्ट हम देखेंगे अनुवाद की कार्य में कौन कौन से, यानी अनुवाद यानी ट्रांसलेट करने में हमें किस प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और इन्हीं सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पर व्यापक रूप से चर्चा करने जा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो इस क्लास से जुड़ जाइए और ध्यान से इस क्लास को पूरी देखिएगा। सबसे पहले हम देखेंगे अनुवाद का अर्थ एवं परिभाषा। तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले देखो, अनुवाद शब्द अनु उपसर्ग तथा वाद शब्द के संयोग से बना। अनुवाद किस शब्दों से मिला मिलकर बना है? दो शब्दों से मिलकर बना है, अनु प्लस वाद। अनु उपसर्ग का अर्थ होता है पीछे और वाद का मतलब लगना, यानी अनुवाद का मतलब होता है पीछे लगना, जिसका अर्थ धातु का अर्थ होता है कहना या बोलना। यानी अगर किसी व्यक्ति ने, अनुवाद का मतलब क्या होता है, अगर किसी व्यक्ति ने एक बार बोल दिया है तो उसके पीछे हम क्या करते हैं, बोलना या कहना। धातु का अर्थ क्या होता है, बोलना या कहना। इस प्रकार अनुवाद का शाब्दिक अर्थ होता होगा कि किसी के कहने के बाद बोलना। यानी अनुवाद का मतलब क्या होता है, किसी कहने के बाद जब हम बोलते हैं तो उसी को क्या बोला जाता है, अनुवाद। अनुवाद सबका प्रचलित अर्थ है कि एक भाषा के पाठ को दूसरी भाषा में ले जाना। यानी अनुवाद का प्रचलित अर्थ मान्यता क्या है, अनुवाद को प्रचलित मान्यता है हमारे देश में क्या है कि अनुवाद का मतलब क्या होता है कि जब कोई एक भाषा में बोले तो उसी को चीज़ को हम जब दूसरी भाषा में बोलते हैं तो इसी को क्या बोला जाता है, अनुवाद बोला जाता है। सामान्य और व्यापक अर्थों में ही इसे अनुवाद समझाता था। अगर सामान्य और व्यापक अर्थों में देखें तो इसी को क्या अनुवाद बोला जाता है। अनुवाद के अर्थ को लेकर के भाषा के जो विद्वान है, भाषा के विद्वानों ने अनुवाद की अलग-अलग परिभाषाएं दे रखी है। तो सबसे पहले परिभाषा किसने दी भाई, डॉक्टर भोलानाथ तिवारी जी क्या कहते हैं, अनुवाद शब्द का संबंध धातु से है, जिसका अर्थ होता है बोलना या कहना। धातुवाद धग प्रत्यय लगने से वाद बन जाता है अथवा फिर उसमें बोलना। यानी डॉक्टर भोलानाथ तिवारी कहते हैं कि उनके अनु, अनुसार क्या अनुवाद का मतलब क्या होता है, बोलना या कहना। यानी किसी के बोलने या कहने के बाद जब हम दोबारा बोलते हैं उसी को अनुवाद या पुनर्कथन कहना। डॉक्टर भोलानाथ तिवारी जी कहते हैं किसी के बोलने के बाद बोलना ही अनुवाद होता है, या कह सकते हैं कि पुनर्कथन को कहना, यानी किसी ने एक भाषा में किसी शब्द को बोला है उसी को हम दूसरी भाषा में बोलते हैं या उसका पुनर्कथन करते हैं, इसी को अनुवाद बोला जाता है। अगले जो हमारे भाषा वैज्ञानिक हैं नाइट क्या कहते हैं, नाइट के अनुसार क्या है, अनुवाद का तात्पर्य स्रोत भाषा में व्यक्त संदेशों के द्वारा किया जाता है।
लक्ष्य भाषा में निकट सहज समतुल्य संदेश प्राप्त करना, यह समतुलता पहले के स्तर पर होती है, शैली पर स्तर। यानी कह सकते हैं कि नाइट क्या कहते हैं, अनुवाद का तात्पर्य है कि स्रोत भाषा में व्यक्त संदेशों को निकटतम, यानी स्रोत भाषा जो मूल भाषा में चीज़ें बोली गई हैं उसे हमें किसी दूसरी भाषा में कहना या बोलना ही अनुवाद। यह कह सकते हैं जो एक भाषा में कोई चीज़ बोली गई है जब हम उसको किसी दूसरी भाषा में बोलते हैं उसी को अनुवाद बोला जाता है। अब देखेंगे हैरिट क्या कहते हैं, हैरिट के अनुसार क्या है, हरिट के अनुसार अनुवाद का देखिए अनुवाद का संबंध दो या दो से अधिक पाठकों के बीच होता है। यानी हरिट क्या कह रहे हैं, अनुवाद का संबंध जो होता है वह दो या दो से अधिक पाठकों के बीच होता है। यानी दो, दो या दो से अधिक पाठक होते हैं उनके बीच में ही क्या होता है, अनुवाद का संबंध होता है। कौन कह रहा है, हैरिट के अनुसार अनुवाद का संबंध दो या दो से अधिक पाठकों के बीच है। एक पाठ समान स्थिति में समान कार्य करते हैं, यानी दोनों पाठक क्या करते हैं, समान कार्य। जैसे एक व्यक्ति किसी भाषा में अगर उसने किसी चीज़ को बोला तो दूसरा भी व्यक्ति क्या करेगा, उसी भाषा में, उसी दूसरी भाषा में उसी चीज़ को क्या कर, बोलेगा, बोलता है। आगे देखिए अनुवाद की परिभाषा क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे अनुवाद की परिभाषा, ध्यान से सुनिएगा। अनुवाद की, अनुवाद के विभिन्न अनुवादक चिंतकों ने विभिन्न विभिन्न प्रकार की परिभाषा दी। यानी अनुवाद को अगर हम देखें तो विभिन्न विभिन्न अनुभाषा जो वैज्ञानिक है उन्होंने अनुवाद की बहुत सारी परिभाषाएं दे रखी। इन इन परिभाषाओं को अनुवाद के आधुनिक स्तर और उत्तर आधुनिक स्तर की दृष्टि से विभाजित, यानी हम अनुवाद को दो दृष्टियों से विभाजित कर सकते हैं, उत्तर आधुनिक दृष्टि और आधुनिक दृष्टि, यानी दो दृष्टियों से हम अनुवाद की परिभाषा को विभाजित कर सकते हैं। भाषा गतिविधि के अनुरूप अनुवाद में दो भाषाओं में एक सेतु का काम करता है जिसकी सहायता से हम दो संस्कृतियों, देखो क्या होता, अनुवाद क्या करता, दो भाषा संस्कृतियों को बताता। अगर एक, एक भाषा में किसी शब्द को बोला गया है, जब उसी चीज को हम दूसरी भाषा में लेकर के जाते हैं, दूसरी भाषा में कहते हैं, उसी को अनुवाद बोलता है। यानी अनुवाद क्या करता है, एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति को जोड़ने का काम करता है। अनुवाद क्या करता है, एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति से जोड़ने का काम करता है। एक कल्चर भाषा में जो शब्द बोले गए हैं उन शब्दों को दूसरी लैंग्वेज में या दूसरी सभ्यता और संस्कृति में ले जाने का काम करता है। यानी कह सकते हैं कि जो अनुवाद होता है वह एक संस्कृति और दूसरी संस्कृति में सेतु यानी उनके पुल यानी उनको जोड़ने का काम करता है। अनुवाद के जरिए, ट्रांसलेट के जरिए क्या होता है कि एक भाषा दूसरी भाषा से जुड़ती है, एक समाज दूसरे समाज से जुड़ता है, एक देश में दूसरे से, और एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से भी जुड़ सकता है। उस किसके द्वारा, अनुवाद के द्वारा ही हम जुड़ सकते हैं। आगे देखिए, अनुवाद एक ऐसा शिल्प है, क्या कह रहे हैं कि अनुवाद एक ऐसा शिल्प है, ध्यान दीजिएगा क्या बताया जा रहा है कि यहाँ पर देखिएगा, अनुवाद एक ऐसा शिल्प है जिसमें भाषा में व्यक्त संदेश दूसरी भाषा में ले जाने का प्रयास किया। यानी ट्रांसलेशन किसे, अनुवाद किसे कहा जाता है कि एक ऐसा शिल्प होता है जिसमें एक भाषा के शब्द को हम दूसरी भाषा में ले जाके ले जाते हैं, इसी को अनुवाद बोला जाता है।
दूसरा नेक्स्ट क्या है देखिए, एक भाषिक में पाठ्य सामग्री को दूसरी भाषा में ले जाने को ही अनुवाद कहा जाता है। यानी एक भाषा में जो पाठ्य सामग्री है, जो अध्ययन सामग्री है, उसी को हम जब दूसरी भाषा में ले जाते हैं या उसे हम दूसरी भाषा में बोलते हैं तो उसी को क्या बोला जाता है, अनुवाद। यानी एक भाषा की पाठ्य सामग्री को जब हम दूसरी भाषा में ले जाते हैं तो उसी को क्या बोला जाता है, अनुवाद बोला जाता है या ट्रांसलेशन कहा जाता है। यानी एक लैंग्वेज के शब्द को जब हम दूसरी भाषा में ले जाते हैं। तो नेक्स्ट देखिएगा, मूल भाषा के संदेश को, नेक्स्ट क्या रहेगी इसकी परिभाषा, मूल भाषा के जो संदेश होते हैं, मूल भाषा के संदेशों को दूसरी भाषा में ले जाने के लिए, मूल भाषा के संदेश को समतुल्य संदेश लक्ष्य करके दूसरी भाषा में अनुवाद की क्रिया करती है। संदेशों के यह समतुल्यता पहले अर्थ पे, अर्थ पर होती है और दूसरी फिर शैली के। देखो ट्रांसलेशन में क्या होता है कि जब भाषा के हम एक शब्द को, भाषा के जब हम एक शब्द को दूसरी भाषा में लेकर के जाते हैं तो उसमें क्या होता है कि जो शैली होती है वह पहले स्तर की होती है और फिर दूसरी शैली। यानी कहने का मतलब है कि अनुवाद के जरिए हम एक भाषा के शब्द को दूसरी भाषा में लेकर के जाते हैं, उसमें मात्र और मात्र शैली का परिवर्तन, किसका परिवर्तन था, उसमें मात्र और मात्र शैली का परिवर्तन आता है और किसी चीज़ का परिवर्तन नहीं आता है, बल्कि उसमें जो शब्द होते हैं, जो हाव भाव होते हैं, वह दूसरी भाषा में क्या होते हैं, बदल दिए जाते हैं या उसमें दूसरी भाषा का प्रयोग किया जाता है। तो अनुवाद का अर्थ और परिभाषा जो रहेगा जब पूछा जाएगा तो आपको यही लिखना पड़ेगा, आपको यही चीज़ें बतानी पड़ेगी। अब देखेंगे अनुवाद का स्वरूप क्या है, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो है, यहाँ पर आ जाइए, अनुवाद 1.3 में देखिए अनुवाद का स्वरूप क्या है।
काम लग रहा है भाई, रोटी खा लूँ बाद में।
नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट में क्या है 1.3 अनुवाद का स्वरूप, यानी जो अनुवाद होता है उसका स्वरूप कैसा है, इसका क्या होगा। देखो इसमें मूलतः दो हेडिंग बनेगी आपकी, आपकी, ठीक है। अनुवाद का स्वरूप कैसा, अनुवाद का एक सीमित संदर्भ है और एक व्यापक संदर्भ है। तो सबसे पहले देखेंगे अनुवाद का व्यापक संदर्भ के बारे में हम चर्चा करें, यानी जो अनुवाद होता है उसका स्वरूप कैसा है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है। तो देखिए अनुवाद के स्वरूप को समझने के लिए अनुवाद को प्रायः दो संदर्भों में लिया जाता है। एक है उसका व्यापक संदर्भ, यानी बहुत बड़ा अनुवाद का क्षेत्र है, दूसरा होता है उसका सीमित संदर्भ। तो सबसे पहले हम देखेंगे व्यापक संदर्भ के बारे में, अनुवाद का व्यापक संदर्भ क्या है। तो ध्यान दीजिएगा, प्रतीकों को विज्ञान की मूलभूत इकाई माना जाता है, यानी प्रतीक जो होते हैं उनको विज्ञान की मूलभूत इकाई माना जाता है। पियर्स के मतानुसार प्रतीक वह है जो वस्तु जो किसी एक स्थान से दूसरी स्थान पर, यानी प्रतीक कह रहे हैं कि जो प्रतीक क्या होता है, यानी अनुवाद में आप क्या देखते हैं, जैसे हम देखते हैं कि यात्रा क्या होती है, यात्रा में भी हम क्या करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं। उसी प्रकार से कह रहे हैं कि अनुवाद भी जो होता है उसमें भी अनुवादों में हम क्या करते हैं, एक शब्द को, एक भाषा में जो शब्द है उसको हम दूसरी भाषा में ले जाने के लिए क्या करते हैं, कार्य करते हैं। उदाहरण के लिए जैसे हमें मेज पर कोई विचार है उसको दूसरे मेज पर ले जाना, यानी मान लीजिए किसी एक भाषा में कोई शब्द है, कोई विचार है, जब उसको दूसरी भाषा में ले जाते हैं तो इसी को हम क्या कहते हैं, अनुवाद का जो संदर्भ है उसका व्यापक।
मात्र मेज का प्रतीक है जिसका चयन हम विषय वस्तु के रूप में पहचाने। रो, रो, रोमन जैकब ने प्रतीक सिद्धांत के आधार पर भाषिक पाठक के अंतर्गत तीन आधार, यानी व्यापक संदर्भ में अगर हम अनुवाद को देखो, देखो अनुवाद क्या होता है कि जब अनुवाद में हम एक भाषा के शब्द को क्या करते हैं, जब हम एक भाषा के शब्द को दूसरी भाषा में लेकर के जाते हैं तो उसी को अनुवाद बोला जाता है। जिस प्रकार से व्यक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है इसको हम यात्रा कह देते हैं, उसी प्रकार से, ठीक उसी प्रकार से जब एक भाषा के शब्द को हम दूसरी भाषा में लेकर के जाते हैं उसी को अनुवाद। अनुवाद का व्यापक संदर्भ में पहली हेडिंग क्या रहेगी, ध्यान रखना, अंति अंतिभाषी अनुवाद करता। देखो अत अताभाषी अनुवाद का, देखो अताभाषी अनुवाद से तात्पर्य है कि एक भाषा के प्रतीक व्यवस्था के पाठक की उसी भाषा में अन्य प्रतीक। देखो क्या होता है कि अतिभाषी अनुवाद क्या होता है कि एक भाषा में जो पाठ है, यानी एक भाषा में जो चैप्टर है, एक भाषा में जो अध्याय है, उसको जब हम दू, ठीक दूसरी भाषा में लेकर के जाते हैं, यानी एक भाषा में जो हमारी अध्ययन सामग्री है, जब उसी हम अध्ययन सामग्री को किसी दूसरी भाषा में लेकर के जाते हैं या उसे रखते हैं, इसे अन्योत्तर भी कहा जाता है। स्पष्ट है कि यहाँ दोनों प्रतीक व्यवस्थाएं एक ही भाषा से संबंधित है। इसका मुख्य उदाहरण संस्कृत में लिखी गई टीकाएं हैं। यह जटिल संस्कृत में लिखे गए काव्यों को सरल टीकाओं में देखो क्या होता, कई बार क्या होता है कि जैसे बड़े बड़े धर्म ग्रंथ लिखे गए हैं वो संस्कृत में लिखे गए हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा हार्ड लैंग्वेज में लिखे हैं, उनके लिए छोटी छोटी बुकें आती, टीका थी ना। अब जैसे आप देखोगे कि बड़ी बड़ी जो हमारे ग्रंथ लिखे गए, बड़े बड़े जो धर्म ग्रंथ लिखे गए हैं, उनका छोटा छोटा अनुवाद का ट्रांसलेशन भी आता है। आपने देखा होगा ना कि जो हमारी पौराणिक किताबें हैं जो सारी संस्कृत में थी, उसी उन किताबों का क्या किया गया, अनुवाद किया गया। उन्हीं किताबों को क्या किया, क्या किया, टीका बनाएगी। देखो जो हमारी पहले पौराणिक किताबें थी वह संस्कृत में है, हर किसी को तो समझ में आती ही नहीं संस्कृत, लेकिन उन्हीं जो पौराणिक किताबें थी उनका ट्रांसलेट करके उसका हिंदी में बना करके उनको टीका बना करके छोटी, जैसे मान लीजिए कि जैसे सिंपल समय बताता हूँ, जैसे आपकी यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी क्या देती है आपको, बुक देती है, बुक बहुत मोटी रहती है, लेकिन जो हमारी हेल्प बुक होती है, हेल्प बुक यानी जो पब्लिशर होता है वो क्या करता है, छोटी छोटी बुकें बना देता है, वो क्या कर देता है, वो हमें पढ़ने में आसान। लेकिन जो हमारी मेन बुक रहती, मेन बुक वाले चीज़ों को ही तो वह हेल्प बुक में लेकर के आता है। कहने का मतलब है कि मेन बुक यानी क्या करता है, वह मेन बुक में जितनी भी अध्ययन सामग्री होती है वह हेल्प बुक में लेकर के आता है और वह हमें आसान लैंग्वेज और ईजी लैंग्वेज में बताता है। इसी को बोला जाता है अंतर्भाषी अनुवाद। अब देखेंगे अंतर्भाषिक अनुवाद क्या होता है। एक भाषा में प्रतीकों में व्यक्त पाठ को दूसरी भाषा में प्रतीकों के रूप में अंतर्भाषिक अनुवाद कहते हैं। इसे भाषांतर भी कहा जाता है। अतः स्पष्ट है कि अंतर्भाषिक अनुवाद से अलग दो भाषाओं में अंतर अनुवाद होता है। देखो क्या होता है कि जब एक भाषा के शब्द को जब हम दूसरी भाषा में ले जाते हैं तो इसको क्या भाषिक अनुवाद भी बोला जाता है। यानी देखो, जब हम एक भाषा के शब्द को दूसरी भाषा में ले जाते हैं तो इसे अंतर्भाषिक अनुवाद बोला जाता है, या अंग्रेजी में इसे पोपट प्रोपुलर ट्रांस बोला जाएगा। देखो, वर्तमान समय में अंतर्भाषिक अनुवाद की विशेष मांग है। विश्व भर में सृजनात्मक तथा ज्ञानात्मक साहित्य के क्षेत्र में आधार रहा दोनों भाषाओं की सक्रिय। देखो, सबसे ज़्यादा जो अनुवाद का व्यापक क्षेत्र बढ़ा उस क्या है, सृजनात्मक क्षेत्र है। जैसे कविता है, कहानी है, उसका अनुवाद किया जा रहा है। ज्ञानात्मक ज्ञान के रूप में जैसे साइंस की मोटी मोटी किताबें हैं उसको हिंदी में ट्रांसलेट किया जा रहा है, आपने देखा होगा। उसी प्रकार से देखा होगा कि बड़ी बड़ी जो हमारी किताबें आती है, जो बुकें, मान लीजिए कि मान लीजिए कोई एक बहुत बड़ी बुक है वो अमेरिका में बनी है, लेकिन उसको क्या किया जाएगा, उसके दूसरी भाषा में अनुवाद कर लिया जाएगा। उसी प्रकार से देखोगे जैसे इतिहास की कोई भी हमारी किताब है, जैसे अकबरनामा है, बाबरनामा है, या अबुल फजल की इतनी सारी किताबें, उन किताबों को किया गया, उनको हम दूसरी भाषा में क्या कर लेते हैं, अनुवाद कर लें। यानी सृजनात्मक अनुवाद और ज्ञानात्मक अनुवाद क्या है, वह कह सकते हैं अनुवाद का व्यापक क्षेत्र है। ज्ञान के क्षेत्र में जो किताबें हैं वह कह सकते हैं सृजना जो सर्जन की गई, जैसे कविता है, कहानी है, इनका भी ट्रांसलेट करके किया जा रहा है, अनुवाद किया जा रहा है। उसी प्रकार से जो पौराणिक ग्रंथ हैं उन पौराणिक ग्रंथों को भी हमारे क्या अनुवाद करके हम दूसरे, इसी को कह सकते हैं कि अनुवाद का क्या है, यह व्यापक संदर्भ है। अगर नेक्स्ट देखिए, अंतर अंतर प्रतीकात्मक अनुवाद क्या होता है। नेक्स्ट देखिएगा, अंतर प्रतीकात्मक अनुवाद क्या होता है। यहाँ पर देखिए अंतर प्रतीकात्मक अनुवाद का, देखो जहाँ अंतर्भाषिक तथा अंतर्भाषिक अनुवाद में प्रतीक दो शाब्दिक इकाई का होना अनिवार्य है, वह अंतर प्रतीकात्मक अनुवाद है। यानी पाठक लक्षित भाषा ना होकर के भाषोत्तर रहता है। दूसरे शब्दों में इसे कहें तो पाठक का अनुवाद भाषोत्तर होता है। उदाहरण के लिए किसी उपन्यास या कहानी फिल्म में जब देखते हैं, नाटक या धारावाहिक होता है तो उसका रूपांतरण ही होता है। जैसे शरद चंद्र हैं, प्रेमचंद है, शेक्सपियर है, मन्नू भंडारी हैं की रचनाओं को फिल्मों में रूपांतरण करके किया जाए। यानी कह सकते हैं अंतर, देखो अनुवाद का दूसरा जो सबसे बड़ा क्षेत्र है उसमें क्या किया, फिल्म के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा अनुवाद किया जाए। जैसे मान लो प्रेमचंद्र जी ने, मन्नू भंडारी ने, शेक्सपियर ने, इन लोगों ने क्या कर रखी, बहुत सारी किताबें लिख, लिख रखी, उन किताबों को क्या अनुवाद करके उस पर फिल्म बनाई जा रही ना। यानी फिल्म के क्षेत्र में भी आप देखो तो अनुवाद होता है। जो बहुत सारी हमारी पौराणिक किताबें हैं, जैसे रामायण पर किसी ने फिल्म बना दी, महाभारत पर किसी फिल्म बना ली, या कह सकते किसी ने गीता पर फिल्म बना दी, या जो हमारे प्रेमचंद्र जी हैं, प्रेमचंद्र जी की इतनी कविता है उस पर भी फिल्में बनी। यानी फिल्म के क्षेत्र में भी अगर देखोगे तो अनुवाद एक बहुत लैंग्वेज। दूसरा जो फिल्मों में गीत होते हैं, जो फिल्में होती हैं, उनमें अनुवाद का सबसे बड़ा स्वरूप हमें देखने को मिलता है। यानी अनुवाद अगर आप यहाँ पर देखोगे तो अनुवाद आपको कई सारे रूपों में यहाँ पर अनुवाद आपको देखने को मिलेगा कि फिल्म के क्षेत्र में जो सारा अनुवाद होता है कि जो कविताएं हैं, कहानियां हैं, जो सारी लिखी गई, उनको अनुवाद करके उन पर फिल्म बनाई जा रही, उन पर मूवी बनाई, ये कह सकते हैं कि अनुवाद का व्यापक संदर्भ रहेगा। अब हम देखेंगे अनुवाद का सीमित संदर्भ क्या है। ठीक है, अनुवाद का क्या रहेगा आपका सीमित संदर्भ क्या होता है। तो यहाँ पर देखिए अनुवाद का सीमित संदर्भ।
पहला क्या अनुवाद का सीमित संदर्भ में क्या रहेगा कि पहला पठधर्मी अनुवाद क्या होता है। देखो पठधर्मी अनुवाद से तात्पर्य होता है ऐसा अनुवाद जिसमें पाठ अर्थात स्रोत सर्वोपरि है। ऐसा अनुवाद में अनुवाद की से अपेक्षा की जाती है कि वह मूल भाषा के प्रति ईमानदार रहे और अनुवाद करते समय मूल की आत्मा को बचाए, सतत प्रयास करे। अनुवादक को यह अनुवाद करने की प्रक्रिया में छूट है कि सुविधा नहीं होती। अनुवादक देखो पठ पठधर्मी अनुवाद का मतलब होता है कि आप जिस भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद कर रहे हैं उसकी जो मूल भाषा है, जिस भाषा से आप जिस जिस भाषा से आप ले जा रहे हो उस भाषा की जो मेन बातें हैं उनको रहनी ही चाहिए, यानी उसके साथ आपको छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। यानी एक भाषा से जब हम दूसरी भाषा में अनुवाद करते हैं तो उसकी जो मूल भाषा है, क्या जो उसकी मूल भाषा है उसके प्रति हमें ईमानदार रहना चाहिए। मूल भाषा में जो चीज़ें लिखी गई हैं उसी के अनुसार ही हमें क्या करना चाहिए, अनुवाद करना चाहिए। यानी मूल भाषा से जब आप दूसरी भाषा में अनुवाद करते हैं तो मूल भाषा में जो शब्द लिखे गए हैं, मूल भाषा का जो मतलब है या मूल भाषा का जो भाव है वह भाव हमें दूसरी भाषा में दिखाई देने चाहिए। इसी को हम कह सकते हैं अनुवाद का सीमित संदर्भों में आप कह सकते हैं। दूसरा प्रभावधर्मी अनुवाद क्या होता है। प्रभावधर्मी अनुवाद अगर देखोगे इसके विपरीत प्रभावधर्मी अनुवाद जैसा शब्द ही स्पष्ट है कि पाठ के प्रभाव के क्षेत्र में, यानी स्रोत भाषा के पाठक का लक्ष्य भाषा में पाठक के समाज पर वैसा ही असर पड़े, इसलिए आवश्यक है कि लक्ष्य भाषा की प्रकृति के अनुसार बना। देखो जब आप एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद करते हैं तो एक भाषा का जो प्रभाव है वह हमें दूसरी भाषा पर भी दिखाई देना चाहिए। यानी जब आपने एक भाषा से दूसरी भाषा में ट्रांसलेट किया, जो दूसरी भाषा में आपने ट्रांसलेट किया, लोग इसे क्या करें, लोगों पर प्रभाव पड़े। यानी देखो एक संस्कृति में अगर वह अनुवाद था तो वहाँ पर लोगों का विकास, मान लीजिए किसी एक एक बुक है, ठीक है, उस बुक से उस क्षेत्र के लोगों ने, उस भाषा के लोगों ने बहुत ज़्यादा लाभ उठाया। अब उसी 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 बुक का अनुवाद किया जा रहा ताकि दूसरी भाषिक लोग भी उसका अनुवाद फायदा उठा सकें। इसे क्या करना, आप जब यानी आपको अनुवाद करते समय जब एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद करते हैं तो उसकी जो मूल भाषा रहेगी, मूल भाषा में जो उसका प्रभाव था आपको अनुवाद वाली भाषा में उसका भी प्रभाव वहाँ पर देखना होना चाहिए, यानी उसका भी आपको प्रभाव वहाँ पर दिखता रहना चाहिए। नेक्स्ट देखेंगे अनुवाद का महत्व क्या है, ठीक है। तो अनुवाद का महत्व यानी कौन-कौन क्षेत्रों में अनुवाद किया जा रहा है और अनुवाद हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है। तो अनुवाद का अगर देखोगे अनुवाद हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है, तो सबसे पहले यही मैं आपको बताता हूं। विश्व की सभ्यताओं और संस्कृतियों के विकास में अनुवाद की विशेष भूमिका रही, यानी विश्व में जितनी भी संस्कृतियां रही उनके विकास में जो अनुवाद है उसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। विभिन्न सभ्यताओं और संस्कृतियों को जानने के लिए हमें अनुवाद का घनिष्ठ संबंध रहा है। इस संबंध के आधार पर अनुवाद की महत्व बढ़ी, यानी एक संस्कृति से जब हम दूसरी संस्कृति को जानते हैं तो अनुवाद के द्वारा ही जान रहे हैं।
आप जैसे अमेरिका के लोगों के बारे में हम जानते हैं, कैसे जानते हैं भाई? अनुवाद किया गया है तभी तो हम जान रहे हैं। जैसे हम लोग चीन के बारे के चीन चीन के लोग कैसे हैं, वह कैसे रहते हैं, उनका रहन सहन कैसे है, हम क्यों जाने? क्योंकि उस चीज़ का अनुवाद किया। यानी एक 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 भाषा से जब दूसरी भाषा में अनुवाद किया जाता है तो एक संस्कृति का क्या होता है, दूसरी संस्कृति पर प्रभाव भी देखने में। अनुवाद क्या करता है, हमें हमें सभ्यताओं को जानने के लिए शब्द। अब जैसे सिंधु घाटी सभ्यता थी, ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता की सभ्यता में जो चीज़ें लिखी गई थी, अगर उसका अनुवाद किया जाएगा तो हम सिंधु घाटी की सभ्यता को लोगों को मानेंगे। अब जैसे हम पाकिस्तान के लोगों के बारे में, या मैं कह सकता हूँ कि रूस रूस है तो रूस में रस, रसियन भाषा बोली जाती है, लेकिन जब रूस की भाषा को हिंदी भाषा में ट्रांसलेट किया जाएगा तो हम रूस के लोगों के बारे में ही जान सकेंगे। यानी क्या होता है कि एक भाषा से दूसरी भाषा में जब ट्रांसलेट किया जाता है तो हमें मूल भाषा के जो लोग होते हैं उनके बारे में जानकारी मिलती है। जैसे आज बहुत सारे लोग भारत के बारे में जान रहे हैं, कैसे जाने? क्योंकि हमारी चीज़ों का, हमारी किताबों का, हमारी पुस्तकों का किया गया है अनुवाद किया, उसी से उनको क्या मिलता है, बहुत सारी जानकारियाँ। जैसे हम यूरोप के बारे में, जैसे हमारी बुद्ध की कथाएँ हैं, ठीक है, जैसे बुद्ध हैं, बुद्ध चाइना में बहुत फेमस हो गए, बुद्धिस्ट बन गए, तो बुद्ध की जो किताबें थी उनका अनुवाद किया गया है, तभी तो चाइना के लोग बुद्ध के बारे में जान पाए। दूसरा जो हमारे देश में विष्णु शर्मा की जो पंचतंत्र की कथाएँ, पंचतंत्र की कथाओं का अनुवाद किया गया, तभी तो पंचतंत्र की कहानियों को विदेश के लोग जान रहे हैं, विदेश को लोग पहचाने। यानी भारत में जो जो पंचतंत्र की कथाएं हैं, महात्मा बुद्ध के हैं, या जो महात्मा गांधी के विचार हैं, महात्मा गांधी के विचार जो हैं उनका भी तो अनुवाद किया गया है, तभी तो लोग पूरी दुनिया महात्मा गांधी को मानती है, तभी तो लोग महा, लोग महात्मा गांधी को जाने। यानी क्या होता है कि जब अनुवाद किया जाता है, इससे एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति का क्या होता है, विकास होता है। अब देखेंगे भाषा अनुवाद की जो उपयोगिता है, अनुवाद का महत्व किन किन, देखो शिक्षा के क्षेत्र में अनुवाद का बहुत ज़्यादा महत्व है, ठीक है। अगर हम एजुकेशन के सेक्टर को देखोगे तो शिक्षा के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा अनुवाद होता है। जैसे आज हम लोग न्यूटन के बारे में पढ़ते हैं, अरस्तु के बारे में पढ़ते हैं, कार्ल मार्क्स के बारे में पढ़ते हैं, लेनिन के बारे में पढ़ते हैं, ये जितने भी विदेशी साइंटिस्ट हैं उनके बारे में हम कैसे जानते हैं? क्योंकि उन्होंने जो चीज़ें लिखा था वो उन्होंने तो अपनी लैंग्वेज में लिखा, लेकिन उनका जब अनुवाद किया गया तभी तो हम उसके चीज़ों को समझ पा रहे हैं। जैसे न्यूटन है, न्यूटन के बारे में हम लोग पढ़ पा रहे हैं, तो न्यूटन ने जो मूल बात बताई थी और उसने तो अपनी भाषा में बताया होगा, लेकिन हम उसको क्यों पढ़ाएं, यानी ट्रांसलेट किया गया ना। अगर हम शिक्षा के क्षेत्र में देखें तो शिक्षा के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा अनुवाद होता, जो आज हम लोग अंग्रेजी को सीख पा रहे हैं, या मान लीजिए कि भारत, जो भारत की भाषा हिंदी है, हिंदी की हिंदी की भाषा को क्या दूसरे देशों के लोग समझ पा रहे हैं, जापान के लोग हिंदी सीख रहे हैं, चाइना के लोग हिंदी सीख रहे हैं, अमेरिका के लोग हिंदी कैसे सीख पा रहे हैं? क्योंकि अनुवाद के द्वारा ही संभव पाए। यानी शिक्षा के क्षेत्र में अनुवाद का बहुत ज़्यादा महत्व है। उसी प्रकार से जैसे हम न्यूटन है, अरस्तु है, कार्ल मार्क्स हैं, लेनिन है या सिसरो हैं, इन लोगों के बारे में हम कैसे जानते हैं? पॉलिटिकल साइंस में जितने भी थिंकर हैं उन सारे यूरोप के थिंकर हैं, उन थिंकरों के बारे में हमने कैसे जाना? क्योंकि उन सारी थिंकरों की जो थ्योरी है उसका क्या किया गया, अनुवाद किया गया, तभी तो हम उसको जान पा रहे हैं। दूसरा क्या था, पर्यटन के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा अनुवाद होता है। अगला जो हमारा होगा, जब हम कहीं घूमने फिरने जाते हैं, मान लीजिए जब भी आप कहीं घूमने फिरने जाते हैं, जब आप किसी गाइड को लेते हो तो गाइड क्या होता है, आपकी अपनी भाषा में बताएगा कि भैया ये कैसे। मान लीजिए मैं एग्जांपल लेता हूँ कि पर्यटन के क्षेत्र में अनुवाद कैसे बढ़ा। जो गाइड होते हैं पर्यटन के क्षेत्र में क्या करते हैं, अनुवाद ही तो करते हैं। अब मान लीजिए जैसे ताजमहल है, ताजमहल को देखने के लिए कोई अमेरिका का आएगा, कोई चीन का आएगा, कोई जापान का आएगा। मान लीजिए कोई जापान का आया है, ठीक है, देखने के लिए, तो उसको जापानीज लैंग्वेज में क्या कि वहाँ कोई व्यक्ति जो क्या गाइड होगा वो जापानीज लैंग्वेज में बताएगा। यानी पर्यटन के क्षेत्र में भी अनुवाद का बहुत बड़ा महत्व है। पर्यटन के क्षेत्र में भी सारा अनुवाद ही होता है। अब जैसे पर, ताजमहल को अगर मान लीजिए चाइना के लोग जानते हैं तो ताजमहल का अनुवाद किया गया है ना, तभी तो वो लोग पढ़ेंगे भाई ताजमहल ऐसा है, ताजमहल वैसा, फिर वो ताजमहल को देखने आएंगे। लेकिन यहाँ पर जब ताजमहल को देखेंगे तो उनको ऐसे थोड़ी बताया जाएगा कि इसको हुमायूं, इनको शाहजहाँ ने बनवाया है, उनकी बेगम की मृत्यु हो गई थी तो उनको यादगार में प्रेम की निशानी है, तो उनको उनकी लैंग्वेज में बताना पड़ेगा ना। तो देखो क्या होता, पर्यटन के क्षेत्र में भी क्या है, अनुवाद की बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, पर्यटन में भी अनुवाद की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। अगला आप जो देखोगे प्रशासनिक क्षेत्र में, तो प्रशासनिक क्षेत्र में भी अनुवाद होता है। जितने भी सरकारी लेटर होते हैं, मान लीजिए भारत सरकार अगर कोई भी सूचना जारी, प्रशासन के क्षेत्र में देखोगे, यानी जो हमारी सरकारें होती हैं, जो प्रशासन होता, वह कोई भी अगर सूचना होती है हिंदी और इंग्लिश दोनों में जारी करता है, और मूल जो भाषा होती है अंग्रेजी होती है। अब जैसे भारत सरकार कोई भी रूल निकालेगी तो क्या अंग्रेजी में निकालती है, लेकिन उसका अनुवाद किया जाता है ना, तभी तो हम लोग जान पाते हैं। अब मान लीजिए जैसे पुलिस है, पुलिस के द्वारा अगर कोई भी नियम कानून निकलता प्रशासन में तो अंग्रेजी भाषा में, लेकिन अंग्रेजी भाषा से उसका क्या हिंदी भाषा में ट्रांसलेट किया जाता, तभी तो हम लोग जानते हैं। जो हमारी लोकसभा है, राज्यसभा है, जो हमारी सरकारें हैं, जो हमारी गवर्नमेंट है, वो जितने भी रूल बनाती, कानून बनाती है, वह इंग्लिश में बनता है, लेकिन उसका जब अनुवाद किया जाता है तभी तो हम लोग उसका जान, यानी प्रशासन के क्षेत्र में भी अनुवाद की बहुत ज़्यादा भूमिका है, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही। तो प्रशासन का क्षेत्र भी पूरा तरीके से अगर आप देखोगे तो अनुवाद पर ही डिपेंड करता। आज हम लोग जैसे डाक विभाग है, रेलवे है, या कह सकते हैं पीडब्ल्यूडी है, ये सारे डिपार्टमेंट में क्या होता, कोई भी अगर नोटिफिकेशन निकलता है तो हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में निकलता, ताकि उस दोनों भाषा के लोग चीज़ों को समझ सकें। अब जैसे मैं बता देता हूँ कि कोई भी चीज़ होगी प्रशासन में अनुवाद की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका। आप देखो हर प्रशासनिक कार्यालय में अगर कोई भी गाइडलाइंस जारी होती है तो हिंदी में भी, अंग्रेजी में भी और क्षेत्रीय कई सारी भाषाओं में भी जारी, ताकि प्रशासन का जो क्षेत्र है उसमें जो अनुवाद है उस बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जब देखेंगे जनसंचार माध्यम में अनुवाद क्या है, जनसंचार माध्यम में तो अनुवाद ही बहुत ज़्यादा हो रहा है। जनसंचार माध्यम में जैसे रेडियो में आप देखोगे तो अनुवाद बहुत ज़्यादा होता है, रेडियो है, टेलीविज़न है, इनमें अनुवाद बहुत है। अब मैं जनसंचार माध्यम में अनुवाद कैसे हो रहा है, देखो ध्यान से सुनो, मैं एग्जाम्पल देता हूँ क्या है। जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, रेडियो पर जाकर के क्या करते हैं, मन की बात करते हैं। मोदी जी क्या करते हैं, रेडियो पर मन की बात करते हैं। लेकिन आपने देखा कि जब मोदी जी रेडियो पर मन की बात करते हैं तो हिंदी में बोलते हैं, लेकिन क्या होता है कि सभी भाषाओं में इसको जारी किया जाता, उसका हिंदी में ट्रांसलेट करके जारी किया जाएगा, अंग्रेजी में जारी किया जाएगा, जो लोकल भाषा है मड़ियम में, गुजराती में, पंजाबी में, या कह सकते हैं बंगाली में, कन्नड़ में, मराठा में, सभी भाषा में उसका ट्रांसलेट किया जाता है ना। संचार माध्यम में अगर आप देखोगे, संचार माध्यम में भी सारा अनुवाद होता है। जो न्यूज़पेपर होता है, मान लीजिए कोई अखबार है, ठीक है, जो समाचार है वह हिंदी में भी निकलता है, अंग्रेजी में निकलता है। जितने भी हमें हमारे समाचार होते हैं, न्यूज़पेपर होते हैं, जो हमारे न्यूज़ चैनल हैं, न्यूज़ चैनल पर देखो, मान लीजिए अगर जैसे आज तक है, आज तक हिंदी में भी न्यूज़ देता है, अंग्रेजी में भी न्यूज़ देता है इंडिया टुडे पर, तो क्या जो हिंदी वाली न्यूज़ होती है उसी को ट्रांसलेट करके अंग्रेजी में दिया जाता है, और जो अंग्रेजी वाली न्यूज़ होती है उसको अनुवाद करके हिंदी में बताया जाता है। यानी संचार के क्षेत्र में भी क्या है, अनुवाद की जो भूमिका है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। प्रशासनिक क्षेत्र में भी जो अनुवाद है, है। दूसरा संचार के क्षेत्र में तो अनुवाद की भूमिका जैसे मैंने बता दिया कि कोई भी न्यूज़ चैनल होता है वह अपनी खबरों को हिंदी और दोनों में प्रसारित करता है, तो संसार संचार के क्षेत्र में भी क्या है, अनुवाद की एक जो भूमिका है बहुत ज़्यादा बड़ी है। आप देखेंगे साहित्य के क्षेत्र में अनुवाद कैसा है, तो अगर आप साहित्य के क्षेत्र को देखोगे तो जितने भी, जैसे मान लीजिए कि जितने भी कविता है, कहानी है, गीत है, उपन्यास है, इनका भी तो अनुवाद किया जा रहा है। साहित्य के क्षेत्र में भी अनुवाद की बहुत ज़्यादा भूमिका है। जैसे मैंने आपको बोला कि शेक्सपियर हैं, शेक्सपियर के बारे में हम कैसे लोग जानते हैं, क्योंकि शेक्सपियर ने जो किताबें लिखी हैं उसका अनुवाद किया गया ना। अब जैसे प्रेमचंद्र जी हैं, प्रेमचंद्र जी की जो किताबें हैं उनका अनुवाद किया गया, तो विदेश के लोग भी प्रेमचंद्र के बारे में जानते हैं। उसी प्रकार से जैसे विष्णु शर्मा है, विष्णु शर्मा की पंचतंत्र की कथाएं, उनकी किताबों का अनुवाद किया। जितनी भी कहानियां हैं, किताबें हैं, गीत हैं, इनका भी अनुवाद किया जाए। जैसे हमारे बहुत सारे लेखक हैं, मैथिली शरण गुप्त हैं, मन्नू भंडारी हैं, रामधारी सिंह दिनकर हैं, इनकी कविताओं का ना कई सारी भाषाओं में अनुवाद किया गया है। अन्य भाषा के जानकार के लोग भी, और जैसे रामधारी सिंह दिनकर हैं, इनकी कविताओं को पढ़ते हैं, मैथिली शरण गुप्त की कविताओं को पढ़ते हैं। यानी साहित्य के क्षेत्र में, यानी कह सकते हो कि साहित्य के क्षेत्र में भी जो अनुवाद है उसकी भूमिका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रही। तो साहित्य के क्षेत्र में भी अगर देखोगे तो अनुवाद एक महत्वपूर्ण विषय के रूप में उभर करके सामने आया। अब देखेंगे सूचना और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अनुवाद क्या। आज देखो जो साइंस के क्षेत्र में है, साइंस के क्षेत्र में पूरा अनुवाद ही होता है। अगर आप टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में देखोगे पूरा अनुवाद ही होता। आज जैसे कोरोना वैक्सीन बन रही है, मैं लेता हूँ कि साइंस और टेक्नोलॉजी में आता कि जैसे कोरोना वैक्सीन बनी है, तो कोरोना वैक्सीन मान लीजिए जैसे रूस में बन गई, तो रूस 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 जो होगा अपनी जो वैक्सीन का फार्मूला बताएगा किसी दूसरे को जो उसके साइंटिस्ट देगा, तो क्या वो रसिया में थोड़ी बताएगा, बल्कि उनकी भाषा में ट्रांसलेट करके बताएगा। दूसरा प्रशासनिक यानी कह सकते हैं कि जो सूचना और प्रौद्योगिकी है, तो सूचना और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी बहुत ज़्यादा अनुवाद होता है। उसी प्रकार से आप देखो, जैसे कहीं पर कोई मिसाइल बन रही है, कोई कहीं पर लड़ाकू विमान बना है, तो उसका जैसे कंप्यूटर बन रहे हैं, तो इसमें भी क्या है कि अनुवाद बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यानी आज जो कंप्यूटर आप देखोगे तो सूचना के क्षेत्र में भी, संचार के क्षेत्र में, यानी टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में भी अनुवाद की जो भूमिका है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बनी हुई है। अनुवाद अगर देखोगे तो कह सकते हैं कि संचार के क्षेत्र में भी, सूचना के क्षेत्र में भी प्रौद्योगिकी जो है, सारी जो टेक्नोलॉजी है, जैसे मिसाइल टेक्नोलॉजी है, रोबोट टेक्नोलॉजी है, राफेल की जो टेक्नोलॉजी है, जैसे हम दूसरी दूसरे देश को देंगे तो उसको क्या करेंगे, अनुवाद करके देंगे ना, ताकि दूसरे के देश के लोग समझ। तो कह सकते हो प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी अनुवाद की जो भूमिका है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी। आप देखेंगे अनुवाद का कार्य करने में कौन-कौन सी हमें चुनौतियाँ आती हैं। अनुवाद करते समय हमें किन चुनौतियों का सामना करना पड़ता है या हमें किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो ध्यान से सुनिएगा, अनुवाद करते समय क्वेश्चन यही आता है, मैं क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूं, ध्यान से सुनिएगा। अनुवाद के कार्य की विभिन्न चुनौतियां बताओ। तो अनुवाद को करते समय क्या आता है कि हमें कई प्रकार की चुनौतियों का सामना करना। देखो, अनुवाद में सहज स्पष्टता और भाषा का प्रयोग, यानी अनुवाद करते समय हमें क्या करना चाहिए, अनुवाद को सहज भाषा में करना चाहिए तथा हमें इस प्रकार से अनुवाद करना चाहिए कि दूसरे व्यक्ति को समझ आए। अनुवाद में दो भाषाओं, यानी अनुवाद करते समय आपको दोनों भाषाओं का ज्ञान होना चाहिए। जब आप अनुवाद करते हो तो आपको क्या होना चाहिए कि दोनों भाषाओं के बारे में क्या होता है, ज्ञान होगा। जैसे मुझे कि हिंदी आती है, ठीक है, अब मुझे हिंदी का अंग्रेजी में ट्रांसलेट करना है तो मुझे हिंदी और इंग्लिश दोनों आनी चाहिए, ठीक है। अनुवाद करते समय आपको दोनों भाषाओं का ज्ञान होना चाहिए। जब आपको दोनों भाषाओं का ज्ञान होगा तभी आप अनुवाद कर। दूसरा, संस्कृतियों का भी ज्ञान, जब एक संस्कृति की भाषा को दूसरी संस्कृति में आप बता रहे हो तो आपको भाषा का ज्ञान, संस्कृति का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। अनुवाद के लिए भाषा के साथ साथ आप व्यवहार की बारीकियां भी जब समझिए, जैसे नाते रिश्तेदारी में शब्द है, अभिव्यक्ति, यानी जब आप एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद करते हैं तो आपको संस्कृति, वहाँ के स्वभाव, मानव व्यवहार को भी पता होनी चाहिए, तभी आप बेहतर तरीके से क्या कर पाएंगे, अनुवाद कर पाएंगे। अनुवाद करते समय आपको दो भाषाओं के के ज्ञान के साथ साथ दोनों भाषाओं की प्रकृति, देखो जब आप मान लीजिए हिंदी से अंग्रेजी में ट्रांसलेट करते हैं तो आप हिंदी भाषा की प्रकृति कैसी है और अंग्रेजी भाषा की प्रकृति कैसी है, अगर ये दोनों चीज़ें आपको पता रहेगी तो आप सरलतापूर्वक क्या कर पाएंगे, अनुवाद कर पाएंगे और आपको अनुवाद करने में किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। यानी अनुवाद करते समय हमें दोनों भाषाओं के बारे में समुचित ज्ञान होना, समुचित ज्ञान होना चाहिए। जब हमें दोनों भाषाओं के बारे में ज्ञान रहेगा तो हम अनुवाद बेहतर पाएँ। यानी दोनों भाषा की प्रकृति के बारे में ज्ञान होना जरूरी है। जब हमें रहेगा तो हम अनुवाद अच्छी तरीके से कर सकते हैं।
अनुवादक के समक्ष सबसे बड़ी चुनौती क्या है कि वह क्षमता और सीमा दोनों को ही पहचाने, यानी अनुवादक को अपनी सीमाओं को, अपनी क्षमताओं को पहचानना चाहिए। किसी भी पाठ का अनुवाद कर देना केवल आर्थिक लाभ के लिए, यानी हमें केवल मात्र और मात्र पैसे के लिए अनुवाद नहीं करना चाहिए, बल्कि हम ऐसा अनुवाद करें जो लोगों के लिए हितकारी हो, यानी सिर्फ मात्र पैसा कमाने के लिए सिर्फ अनुवाद नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें किसी सी भाषा से प्रेम है, किसी भाषा से लगाव है तो हमें अनुवाद करना है। अनुवादक के लिए अभी आवश्यक है विषय विशेष में अनुवाद में सहायक उपकरण जैसे कोश है, शब्दावली है आदि में कौन कौन से इनका भी प्रयोग, यानी अनुवाद करते समय हमें डिक्शनरी का भी यूज कर लेना चाहिए। अनुवाद करते समय अगर हम डिक्शनरी का यूज कर लेंगे तो हमारे लिए क्या होगा, बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी। अगला क्या है, विषय विषय विशेष में अनुवाद करने से पहले आवश्यक है कि अनुवादक समय समय पर विषय विशेष में उपलब्ध अध्ययनता, यानी अनुवाद करते समय क्या करना चाहिए, हमें जानकारी लेती रहनी चाहिए। यानी जिस भाषा में मैं अनुवाद करने जा रहा हूँ उस भाषा के बारे में मुझे लगातार पढ़ते रहना चाहिए और हमें ज्ञान होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। किसी कालखंड का कोई भी पाठ लिखा जाता है या जरूरी नहीं कि उसी कालखंड में उसका अनुवाद हो। अनुवाद के समक्ष चुनौती यह रहती है कि अनुवाद करते समय किस कालखंड के अध्ययन करते हैं अनुवाद किया। यानी जब मान लीजिए कि जैसे हम रामायण का अनुवाद कर रहे हैं तो रामायण का अनुवाद करते समय में रामायण के समय की जैसी परिस्थितियां थी उन परिस्थितियों के अनुसार ही हमें अनुवाद करना चाहिए। मान लीजिए, अगर मान लीजिए कि मैं अनुवाद कर रहा हूँ कि महात्मा गांधी के आंदोलन है 1920 का महात्मा गांधी, तो हमें महात्मा गांधी के आंदोलन की परिस्थितियां जैसी थी उन परिस्थितियों के अकॉर्डिंग ही अनुवाद करना चाहिए, यानी हमें परिस्थितियों के अनुसार ही अनुवाद करें। अगर आप साहित्यिक अनुवाद करते हैं या साहित्य के क्षेत्र में अनुवाद करते हैं तो आपको अनुवाद करते समय विशेष ध्यान रखना चाहिए कि एक भाषा के जो मूल भाव है वह दूसरी भाषा में जाने बहुत जरूरी है। यानी जब आप साहित्यिक क्षेत्र में अनुवाद करें या साहित्यिक अनुवाद करेंगे तो आपको क्या करना चाहिए कि जैसे एक कविता है, कविता का शब्द सा अनुवाद नहीं है, यानी साहित्यिक क्षेत्र में जो अनुवाद होता है वह शब्द यानी वर्ड टू वर्ड अनुवाद नहीं होता, बल्कि उसके भाव का अनुवाद होता है। आपको भाव के अनुवाद करने में दक्षता होनी चाहिए, ठीक है। यानी जो साहित्यिक अनुवाद करें, साहित्यिक अनुवाद करते समय हमें शब्द सा अनुवाद नहीं बल्कि हमें भावपूर्ण अनुवाद करना चाहिए, यानी उसमें भाव, मूल भाषा के जो भाव है वह हमें अनुवाद वाली भाषा में दिखाई देना चाहिए। यह अनुवाद करते समय साहित्यिक अनुवाद में हमें विशेष प्रकार की सावधानी बरतनी पड़ती है। उसमें भाव टू भाव, यानी जो एक भाषा के मूल भाषा के जो भाव है वह दूसरी भाषा में भी आने चाहिए। तो ये चैप्टर नंबर फर्स्ट था। ये आपको वीडियो कैसा लगा ये हमें जरूर बताइएगा, और अनुवाद पर ही पूरी बुक रहेगी और ये पहला चैप्टर था, बाकी भी वीडियो मैं अपलोड करता रहूंगा, तो इस वीडियो को देखते रहिए। और वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.